दोस्तों ये है मेरे पास Samsung Galaxy S21 FE 5G। इस वाले फ़ोन को मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, मतलब एक साल से ऊपर तो हो गया है। और ये है मेरे पास Samsung Galaxy S7 और इस वाले वीडियो में हम बेसिकली इन दोनों का एक गेमिंग कंपैरिजन करने वाले हैं। हालांकि कोई कंपैरिजन बनता तो नहीं है, लेकिन फिर भी ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। बाकी यहाँ पे अगर कोई यूनिक फीचर्स की बात करें तो वो हमको S7 में देखने को मिल जाते हैं, जो कि हमको S21 FE में देखने को नहीं मिलते। जैसे कि आपको इसमें हार्ट रेट सेंसर देखने को मिल जाता है, और जो कि अब खुद ही ये जो Samsung है ये हमको प्रोवाइड नहीं करता है। बाकी इसमें और भी आपको कोई यूनिक से फीचर मिल जाते हैं, उसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है, उसका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा, जरूर से जाके आप लोग यहाँ पे चेकआउट कीजिएगा। बाकी अगर कुछ स्पेसिफिकेशंस की बात करें जो कि गेमिंग के लिए ज़रूरी है, तो फिर S21 FE में आपको Samsung का ही एक्सिनॉस 2100 मिलता है, फाइव एन एम वाली चिपसेट है, जिसके एंटुटू स्कोर आपको 7 लाख के ऊपर देखने को मिल जाएंगे। बाकी डिस्प्ले भी इसका अच्छा है, सुपर एमोलेड है, फुल एच डी प्लस वाला रेजोल्यूशन है, 120 हर्ट्ज का हायर स्क्रीन रिफ्रेश मिल जाता है, पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिल जाती है। लेकिन अगर यहाँ पे S7 की बात करें तो यहाँ पे भी हमको Samsung का ही एक्सिनॉस 8890 वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है। फोन काफ़ी पहले लॉन्च हुआ था, तो फिर ये फोर्टीन एन एम वाली चिपसेट है, मतलब थोड़ी सी पुरानी है। बाकी आपको 1.5 लाख से ऊपर इसमें एंटुटू स्कोर देखने को मिल जाते हैं, जो कि उस टाइम के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया है। लेकिन इसका डिस्प्ले आपको S21 FE से भी बेटर देखने को मिल जाता है। हालांकि सुपर एमोलेड तो है ही है, लेकिन आपको इसमें क्वाड एच डी वाला आपको रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। बाकी S21 FE में आपको सिर्फ सिर्फ फुल एच डी वाला मिलता है। तो यहाँ पे जो डिटेल्स हैं आपको और भी ज़्यादा ऑसम देखने को मिल जाती हैं। लेकिन डिस्प्ले कोई भी हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट वाला नहीं है, सिक्सटी हर्ट्ज का नॉर्मल है, और बैटरी साइज आपको इसमें तीन हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है। बाकी अब यहाँ पे अगर BGMI और फ्री फायर अगर देखा जाए तो फिर ये हम यहाँ पे दोनों गेम यहाँ पे प्ले करने वाले हैं। तो फिर हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं S21 FE से। तो फिर यहाँ पे मैंने BGMI यहाँ पे स्टार्ट कर दिया है। इसका बैटरी परसेंटेज आप लोग देख लीजिए 97% और टाइम अराउंड 725 हो रहा है। और जो यहाँ पे BGMI के जो ग्राफिक्स हैं, जैसे कि ये जो रिकमेंडेड जो सेटिंग्स है वो आप लोग देख लीजिए, HD है और फ्रेम रेट्स आपको हाई मिल जाता है। तो फिर बाकी ये अगर आप लोग चाहें तो इसके ग्राफिक्स को आप लोग HDR में भी वहाँ तक की भी आप लोग यहाँ पे ले जा सकते हैं, और आप लोग अल्ट्रा फ्रेम रेट्स तक के आप लोग यहाँ पे जा सकते हैं। लेकिन मैं जो यहाँ पे गेम खेलने वाला हूँ इसके यहाँ पे रिकमेंडेड सेटिंग में ही खाली खेलने वाला हूँ। ओके, तो फिर यहाँ पे जो स्मूथनेस है वो एरोप्लेन वाले सीन में काफ़ी ज़्यादा मुझे देखने को मिल रही है। और यहाँ पे मतलब मैं आपको ये बता देता हूँ कि यहाँ पे मैं गेम खेल रहा हूँ 120 हर्ट्ज़ के हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट जो है इसमें ऑप्शन है उस पर सेट करके खेल रहा हूँ। तो स्मूथनेस मुझे एयर में भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रही है। और ग्राउंड में देखता हूँ तो यहाँ पे भी स्मूथनेस काफ़ी बढ़िया है, यहाँ पे भी मुझे कोई भी लैगनेस मुझे देखने को नहीं मिल रही है। ओके, तो फिर यहाँ पे टाइम हो गया है अराउंड यहाँ पे सेवन थर्टी फाइव और कुछ 10 मिनट की गेमिंग हो गई है। और यहाँ पे अभी भी मुझे कोई भी लैगनेस और हीटिंग इशू मुझे देखने को नहीं मिल रहा है। और लोग यहाँ पे कहते हैं कि Samsung S21 FE मतलब काफ़ी हीट करता है। बेसिकली ऐसा नहीं है, मुझे नहीं पता कि वो लोग ऐसा क्यों कहते हैं, क्योंकि इस फ़ोन को तो मैं बेसिकली एक साल से ऊपर हो गया इसको यूज़ करते हुए और गेमिंग में ये हीट नहीं करता है। लेकिन अगर आप लोग इसमें कैमरा ओपन करेंगे और वीडियो रिकॉर्डिंग अगर आप लोग यहाँ पे करने लगते हैं या तो फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग अगर आप लोग करेंगे तो फिर आप लोग ये फ़ोन हाथ में नहीं ले पाएंगे, इतना गर्म हो जाता है। लेकिन गेमिंग में मैंने देखा है ये फ़ोन हीट नहीं करता है, क्योंकि मैंने इसको आईफोन थर्टीन प्रो से भी कंपेयर किया है। या दोस्तों मेरे पास याला भी फ़ोन है, तो फिर जब मैंने इन दोनों फ़ोन को यहाँ पे जब मैंने साइड बाय साइड जब मैंने कंपेयर किया था तो वहाँ पे मैंने ये देखा था कि गेमिंग के दौरान ये आईफोन ज़्यादा हीट कर रहा है, Samsung S twenty one F E थोड़ा कम हीट कर रहा है। मुझे ऐसा नहीं पता ऐसा क्यों हो रहा है, लेकिन ये चीज़ मैंने यहाँ पे पाई। तो यहाँ पे अब मैं गाड़ी पे बैठ गया हूँ और ये जो हाउस है, घर है, ट्रीज़ हैं, ये सब प्रॉपर टाइम पे लोड हो रहे हैं और यहाँ पे कोई भी डिले नहीं है। ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। ओके, तो फिर अब मुझे एक आदमी दिख गया है, तो मैं इसको यहाँ पे शूट करने वाला हूँ। ओके, तो यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी, मतलब कैसी आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। बेसिकली काफ़ी स्मूथ आपको परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होएगी। ओके, तो फिर यहाँ पे मेरे टीममेट ने इसको यहाँ पे शूट कर दिया, तो ये कुछ ऐसा है। ओके, तो फिर यहाँ पे सेवन फोर्टी हो गया है, मतलब अराउंड जो तेरह मिनट्स की गेमिंग हो गई है और परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिली। तो अब यहाँ पे हम लोग यहाँ पे फ्री फायर जो है वो खेलते हैं, उसकी सेटिंग आप लोग देख लीजिए। तो फिर यहाँ पे जो एरोप्लेन वाला जो सीन है, इसमें मुझे काफ़ी बढ़िया स्मूथनेस देखने को मिल रही है और यहाँ इस वाले सीन में भी मुझे काफ़ी बढ़िया स्मूथनेस मिल रही है। ग्राउंड में देखें तो फिर इसमें मुझे थोड़ी सी कम स्मूथनेस मिल रही है BGMI से अगर मैं कंपेयर करता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है ये जो ग्लिच है ये फ्री फायर गेम का है, इस डिवाइस का नहीं है। क्योंकि इससे पहले मैंने और भी कई सारी डिवाइसेस मैंने यहाँ पे आ, मतलब उसमें भी मैंने यहाँ पे टेस्ट किया, जैसे कि पोको एस टू हो गया और भी कई सारे ओल्ड डिवाइसेस थे, उसमें भी BGMI काफ़ी स्मूथ काम कर रहा था, लेकिन जो फ्री फायर है ये इतना स्मूथ नहीं काम कर रहा था। तो मेरे हिसाब से ये डिवाइस का नहीं, ये गेम का ग्लिच है। ओके नाउ तो हम लोग यहाँ पे शूट करते हैं किसी को, तब देखते हैं कि हमें मतलब जो गेमिंग परफॉर्मेंस है उनको कैसी मिलती है फ्री फायर में। तो अब मुझे यहाँ पे कोई मिल गया है, तो बेसिकली यहाँ पे इसको शूट करते हैं, तो यहाँ पे भी परफॉर्मेंस मुझे अच्छी देखने को मिल रही है। बेसिकली यहाँ पे मुझे शूटिंग में भी कोई भी इशू मुझे देखने को नहीं मिल रहा है और बाकी परफॉर्मेंस लेकिन हालांकि कम है BGMI से, जैसे कि आप लोग अगर सीन को इधर उधर करते हैं तो फिर आपको कम मिलेगा, लेकिन शूटिंग एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको सही देखने को मिल जाएगा। ओके, तो फिर अब यहाँ पे सेवन फिफ्टी टू हो गया है और टोटल यहाँ पे ट्वेंटी फाइव मिनट्स की गेमिंग हो गई है और बैटरी ड्रॉप देखा जाए तो नाइन्टी सेवन परसेंट था, अब नाइन्टी वन परसेंटेज आ चुका है, मतलब सिर्फ और सिर्फ छः परसेंट का खाली ड्रॉप हुआ है ट्वेंटी फाइव मिनट्स में। तो फिर मेरे हिसाब से ये जो बैटरी बैकअप है आपको काफ़ी सही मिल रहा है, मतलब उतना ज़्यादा अच्छा तो नहीं है, लेकिन फिर भी हाँ आपको ठीक ठाक बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। ओके, तो फिर अब मैं यहाँ पे कुछ देर रेस्ट ले लेता हूँ, उसके बाद फिर हम लोग यहाँ पे गेमिंग करेंगे। तब तक कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, तो फिर अब यहाँ पे मैं ये जो Samsung Galaxy S7 है इसमें मैं यहाँ पे गेमिंग करने वाला हूँ और टाइम हो गया है आठ बज के सोलह मिनट और बैटरी परसेंटेज है सिक्सटी वन परसेंट। ओके, तो फिर यहाँ पे मैंने BGMI खोल लिया है और एरोप्लेन वाले सीन में मुझे थोड़ी सी कम स्मूथनेस मिल रही है। हालांकि ऐसा नहीं है ये S twenty one F E में मैंने पहले गेमिंग करी, इसमें मैं बाद में कर रहा हूँ, ऐसी बात नहीं है। मतलब यहाँ पे हल्का हल्का सा मुझे फ्रेम्स कम ही मिल रहे हैं, यहाँ पे हल्का हल्का सा मुझे लैगनेस दिखाई दे रहा है। अरे ये क्या हुआ, रुक गई यार स्क्रीन।
ओके, अरे गेम क्रैश कर गया। ओके चलिए इसको फिर से खोलते हैं। बेसिकली दोस्तों ये मैं तीसरी बार गेम खोल रहा हूँ, क्योंकि दूसरी बार भी ये गेम क्रैश किया है और अभी तो मतलब फिर से गेम खुल गया है और एरोप्लेन वाले सीन में स्मूथनेस मतलब वैसे ही लैगनेस वाली मिल रही है हमको। और इसका यहाँ पे जो बैटरी परसेंटेज है वो भी देख लीजिए, 47% आ गया है, मतलब 61% था और 21 मिनट में मतलब इतना ड्रॉप हो गया, 61 से 47 21 मिनट में यहाँ पे ड्रॉप हुआ है। और थोड़ा सा लैगी तो मिल रहा है। और अरे फिर से अटक गया। ओके ये तीसरी बार गेम अटका है और ओहो बंद हो गया फिर से। तो सॉरी दोस्तों, यहाँ पे इस वाले गैलेक्सी S7 में तो हम लोग गेमिंग नहीं कर सकते, मतलब गेमिंग कर सकते हैं, BGMI नहीं खेल सकते, क्योंकि अब पता नहीं क्यों ये ऑप्टिमाइज़ नहीं है कि Samsung एक्सिनॉस प्रोसेसर ही ऐसे होते हैं, मुझे नहीं पता। तो BGMI तो मतलब 3 बार क्रैश किया है, तो इसको हम लोग छोड़ के आगे बढ़ते हैं। फ्री फायर देखते हैं कि ये खुलता है कि नहीं, अगर खुलता है तो क्रैश तो नहीं होता है। ओके तो फिर आप लोग यहाँ पे रिकमेंडेड सेटिंग आप लोग देख लीजिए। बेसिकली यहाँ पे फ्री फायर जो है वो लैग कर रहा है और लेकिन आप लोग गेम खेल सकते हैं। और अब हम लोग यहाँ पे किसी को शूट करके देखते हैं ताकि हमको एक अच्छा आइडिया मिल जाए। तो शूटिंग में तो हमको अच्छी परफॉर्मेंस मिल रही है, कोई डिले नहीं है। ओके तो फिर और लोगों को यहाँ पे शूट करते हैं और मुझे ये मिला है। ओके मैं इसको शूट करता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे दो लोगों को यहाँ पे किल किया, बहुत बढ़िया। ओके तो फिर यहाँ पे 849 हो गया है और मैंने यहाँ पे 8:16 पे गेमिंग स्टार्ट की थी। मतलब जो 33 मिनट में जो बैटरी ड्रॉप हुआ है वो 21% का हुआ है, तो बैटरी बैकअप उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। अब हम लोग यहाँ पे कंक्लूजन की बात करते हैं, तो फिर अगर आप लोग सैमसंग के फ़ोन बाय करने वाले हैं गेमिंग के लिए, तो फिर आप लोग डेफिनेटली वही फ़ोन बाय कीजिए जिसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन वाला प्रोसेसर हो, क्योंकि ये जो एक्सिनॉस चिपसेट है ये सैमसंग ही बनाता है इसको। ये मेरे ख्याल से इतनी अच्छी वेल ऑप्टिमाइज नहीं होती है गेमिंग से, तो फिर आप लोग एक्सिनॉस चिपसेट के साथ में उतनी अच्छी गेमिंग नहीं कर सकते जितना कि आप लोग क्वालकॉम स्नैपड्रैगन के साथ में कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं ये जो S7 है एक्सिनॉस के साथ में थोड़ा सा पुराना डिवाइस है, इसमें मतलब BGMI सही से ओपन भी नहीं हो पा रहा है, तो ये चीज़ आपको एक देखने को मिलती है। लेकिन अगर यहाँ पे Galaxy S21 FE की बात करें तो फिर यहाँ पे जो गेमिंग परफॉर्मेंस है ये आपको ओके टाइप की आपको देखने को मिल जाती है। मतलब अगर आप लोग एक कैजुअल गेमिंग है, कभी कदा गेमिंग करते हैं, तब तो आपको एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आप लोग बहुत हार्ड कोर गेमर हैं, बहुत लंबे समय तक की अगर आप लोग गेमिंग करते हैं, तो फिर उतना बढ़िया आपको इसमें एक्सपीरियंस देखने को नहीं मिलेगा, आपके लिए डेफिनेटली एक प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट करेगा। तो I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक जो कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, टाटा बाय बाय।